जमू कश्मीर में विदान सबा चुनावों की हलचल बढ़ गई है दो दिनों के जमू कश्मीर दौरे पर अब राहूल गांधी जाने वाले हैं उनके साथ खरगे, मलेकार जुन खरगे जो की कॉंग्रस के अध्यक्षें वो भी मौजूद है और दावा है कि महा चुनाव की तैयारियों के साथ साथ शेत्री दलों के साथ गटबंदन मजबूत करने पर भी जोड़ देंगे विदान सभा चुलाओं में जमो कश्मीर में इंडिया ब्लाग को मजबूती देने के लिए राहूल गांधी जमो कश्मीर के दो दिवस्य दोरे पर आ रहे हैं कोशिश ये है कि पीडिपी और एंसी के बीज दरार को मिटा कर तीनू पार्टिया मिलकर विदान सभा चुनाओं में बीजेपी का सामना करे जानकारी के मुताबिक इस दोरान राहूल गांधी की नेशनल कॉनफरेंस के नेता उमर अब्दुला के साथ बैठक हो सकती है कुछ इसी तरह का संकेत पीडिपी ने भी दिया है विदान सभा चुनाओं की घोषणा होने के बाद राहूल गांधी और मलिका जुन खडगे का पहला जम्मु कश्मीर का दोरा है जम्मु कश्मीर में तीन चर्णों में चुनाव होंगे वोटिंग 18 सितंबर, 25 सितंबर और 1 अक्तूबर को होगी जबकि वोटों की गिनिती 4 अक्तूबर को की जाएगी पिछले कुछ दिनों से जारखंड की राजनीती में जारी सियासी हल्चल के वीच प्रदेश के पूर्व मुक्ति मत्री चमपाई सोरेन ने अपनी स्तिती को साफ कर दिया है उन्हें ने कहा कि फिलाल वो राजनीती से सन्यास नहीं लेंगे इसके साथ ही उन्होंने अपने आगे के प्लैन के बारे में भी बताया इससे पहले चार दिनों के दिली दौरे के बाद चमपाई सोरेन सराय केला लोटे जहां उनके समर्थकों ने उनका जोरदार स्वागत किया समर्थोगों का जोश देकर चमपाई सोरेन ने भी सन्यास लेने की बात से साफ इंकार कर दिया हाला कि उन्होंने ये जरूर बताया कि उनके पास सब भी कई बिकल्प है जिन पर वो सोच समझ कर फैसला करेंगे इस दौरान उन्होंने मीडिया कर्मियों के सवालों का जवाब देते हुए शिबू सोरेन या मुखेबंतरी हिमन सोरेन से बातचीच से भी इंकार किया कोलकता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज में ट्रेनी महिला डॉक्टर के साथ हैवानियत मामले में पूर्व प्रिंसिपल संदीब घोष लगातार सवालों के घेरे में है और इस मामले में CBI की संदीब घोष से पूछताच लगातार चाली और इसी कड़ी में CBI ने लगातार छटे दिन संदीब घोष से पूछताच की इसके लिए पूर्व प्रिंसिपल संदीब घोष CBI दफ्तर पहुँचे जहां उनसे CBI की अधिकारियों ने कई सवाल किये इससे पहले CBI ने पिछले 5 दिनों में संदीब घोष से 60 से ज्यादा सवाल पूछे मेरिकल कॉलेज के पूर्व प्रिंसिपल संदीब घोष शुरू से ही इस मामले में CBI की रडार पर है उनकी भूमिका शक के गेर में है आरोप है कि ततकालीन प्रिंसिपल संदीब घोष ने पूरी घटना के बारे में जानने के बाद एक बैठक की थी और पुलिस को बहुत देर से इसकी जानकारी दी थी सूत्रों के वाले से खबर है कि पूछताच के दौरान संदीब घोष के जवाब से CBI की अधिकारी संतुष नहीं है ये भी खबर है कि संदीब घोष अलग-अलग सवालों पर दिये गए अपने ही जवाब को बदल रहे हैं और यही वज़े है कि CBI की अधिकारी उनसे लगतार पूछताच में जुटे हुए है और इसी बीच कोलकाता के आरजीकर बेडिकल कॉलिज के पूर्व प्रिंसिपल डॉक्टर संदीब घोष के बारे में कई चोंकाने वाली जानकारियां सामने आई है आरोप है कि संदीब घोष ने साल 2021 में कोविट के दौरान अस्पताल में तीन गुना ज्यादा खर्च किया जबकि साल 2022 में लैब बनाने में पाँच गुना ज्यादा खर्च किया गया तो वहीं संदीब घोष पर साल 2023 में प्रती टेंडर 20% कट मनी लेने का भी आरोप लगा साथ ही रिश्वत के बदले उन कंपनियों को टेंडर देने का आरोप है जिनके पास लाइसेंस ही नहीं था इतना ही नहीं ये भी आरोप है कि परिवार के अनुमती के बिना ही शव को रिसर्च या चिकित्सा के लिए इस्तेमाल किया गया कोलकतर के आरजिकर मेडिकल कॉलेज की शुरक्षा की जिम्मिदारी अब केंद्री और दियोगी सुरक्षा बल यानी से ISF ने सम्हाल ली है ये निर्ण ने सूप्रिम कोट के उस आदेश के बाद लिया गया जिसमें मेडिकल कॉलेज की सुरक्षा को लेकर चिंता साहिकी गई जिसकी बाद CISF के जबानों के साथ कई अधिकारी वहाँ पहुंचे और हालात का जायजा लिया साथ ही वहाँ अस्पताल प्रिशासन के साथ भी बैठक की गई कॉलेज के बाहर डॉक्टरों का प्रिदर्शन भी लगतार जारी है इसी दौरान डॉक्टरों ने एक मार्च भी निकाला जिसमें कई डॉक्टर अपने हाथों में तक्तिया लिए नजर आए डॉक्टरों ने साथ कहा कि जब तक उन्हें नियाय नहीं मिल जाता उनका ये प्रिदर्शन ऐसे ही जारी रहेगा महिले रॉक्टर के रेप और हत्या मामले में A.S.I. अरूप दत्ता की भूमिका भी सवालों के घेरे में है और यही वजह रही कि इस मामले में C.B.I. ने A.S.I. अरूप दत्ता से करीब 8 गंटे तक पुश्टाच की बताये गया कि उनके बायानों की जांचारी है और उन्हें दुबारा पुश्टाच के लिए बुलाए जा सकता है ये भी बताये गया कि अरूप दत्ता और आरूपी संजे रॉय के बीच काफी निकटता थी और C.B.I. इसी बात को लेकर जांच कर रही है संजे रॉय को 2019 में आपदा प्रवंदन सम्मू के लिए सिविक वॉलेंटियर के रूप में भरती किया गया था लेकिन उसने वहां कभी काम नहीं किया वो कोलकाता पुलिस वेलफेर बोर्ड के लिए काम करने लगा और यही बज़े रही कि C.B.I. के अधिकारियों ने अरूप दत्ता से संजे रॉय के साथ उनके कथित संबंदों के बारे में पूछताच की ठाने के बदलापुर में बच्चेयों से दरिंदिगी का मामला विशांत भी नहीं हुआ था कि महाराश्ट्र से ही एक और दरिंदिगी का मामला सामने आ गया ताजा मामला अकोला का है जहां एक टीचर पर छे चात्रों के साथ छेड़चाड का आरूप लगा है जिसके बार पुलिस स्कूल पहुंची और आरूपी टीचर को गिरफतार कर लिया आरूप है कि सिक्षिक प्रमोट सरकार आटवी क्लास में पढ़ने वाली कुछ बच्चियों को अशलील वीडियो दिखाता था और उन्हें गलत तरीके से चूता था इतना ही नहीं वो लड़कियों के साथ अशलील बाते भी करता था इस बात का खुलासा तब हुआ जब काउंसलिंग के लिए चाइल लाइन के कुछ सदस से स्कूल पहुँचे इस दोरान बच्चियों ने उन्हें इसकी जानकारी दी जिसके बाद पुलिस तुरंथ हरकत में आई और आरोपी टीचर को गिरफतार कर लिया